मिलेट वर्ष पर आज दिली के पूसा किर्शी विशुद्यालय परिसर में आज जब सौ से अधिक देशों के किर्शी मंत्रियों मोटे अनाच के चोधार्तियों और प्रतिनिधियों का जमावडा हुआ है और ये ग्लोबल मिलेट्स कॉन्फरेंस दो दिन तक चलेगा इसका अधिवाद घाटन प्रदान मंत्री नरेंद्र मोधी ने किया और इसमें किर्शी मंत्री नरेंद्र सिंग्तोमर समेथ आ कुछ और केंद्रियों मंत्री भी शामिल हुए इससे युवाओं को रोजगार भी मिल रहा है और छोटे किसानों के भी बहुत बड़ी मदद हो रही है साथियो भारत इस समय जी ट्वेंटी का प्रसिडेन भी है भारत का मोटो है वन अर्थ वन फैमिली वन फ्यूचर पूरे विश्व को एक परिवार मानने की ये भावना इंटरनेशनल मिलेटियर में भी जलकती है विश्व के प्रती कर्तव्य भावना और मानवता की सेवा का संकल्प सदेव भारत के मन में रहा है आप देखिए जब हम योग को लेकर आगे बढ़े तो हमने ये भी सुनिसी किया कि अंतर राष्टिय योग दिवस के जरिये पूरे विश्व को उसका लाब मिले मुझे खुशी है कि आज दुनिया के सो से जादा देशों में योग को अधिकृत रूप से बढ़ावा मिल रहा है आज दुनिया के तीस से जादा देश आयुरुवेट को भी मानेता दे चुके हैं इंटरनेस्टर सोलर एलाइंस के रूप में आज भारत का ये प्रयाव सस्टेनबल प्लेनेट के लिए एक प्रभावी मंच का काम कर रहा है और ये भी भारत के लिए खुशी की बात है कि आईसा से भी सो से जादा देश जुड़ चुके हैं आज चाएं लाइप मिशन की अगवाई हो क्लाइमेट चेंज से जुड़े लक्षों को समय से पहले हासिल करना हो हम अपनी विरासत से प्रेना लेते हैं समाज में बड़लाव को शुरू करते हैं और उसे विश्व कल्यान की भावना तक ले कर जाते हैं और यही आज भारत के मिलेट मूवमेट में भी दिख रहा है स्री अन सद्यों से भारत में जीवन शैली का हिस्सा रहा है अलग-अलग खेत्रों में जवार, बाजरा, रागी, सामा, कांगनी, चीना, कॉंदो, कुटकी, कुट्टू जैसे कितने ही स्री अन भारत में प्रचलद में है हम स्री अन से जुड़ी अपनी क्रशी पद्धतियों को अपने अनुभवों को विश्व के साथ साजा करना चाहते हैं हम विश्व के पास जो नया है दूसरे देशों के पास विशेस्ताएं हैं उसे भी सिखना चाहते हैं सिखने का भी हमारा इरादा है इसलिए जिन मित्र देशों के अग्रिकल्चर मिनिस्टर यहां उपस्तित है मैं उन से विशेज आगर है कि हम दिशा में एक स्ट्रेबल मेकानिजम डेवलोप करेगा इस मेकानिजम से आगे चलकर फिल से लेकर मार्केट तक एक देश से दूसरे देश तक एक नई सप्लाइचेन विक्सित हो यह हम सब की साजा जिम्मेदारी है साथियों आज इस मंच पर मैं मिलेट्स की एक और ताकत पर जोड देना चाहता हूं मिलेट्स की यह ताकत है इसका क्लाइमेट रेजिलियन्स होड़ा बहुत एड़वर्स क्लाइमेटिक कंडिशन में भी मिलेट्स का आसानी से उत्पादन हो जाता है इसकी पैदावर में अपेक्षा कृत पानी भी कम लगता है जिससे वाटर क्राइसिस वाली जगहों के लिए एक पसंदीदा फसल बन जाती है आप सब जानकार लोग जानते है कि मिलेट्स के बड़ी खुबी यह है कि इसे केमिकल के बिना भी प्राकृतिक तरीके से उगाया जा सकता है यानि मिलेट्स मानव और मिट्टी दोनों के स्वास्त को सुरक्षित रखने की गारंटी देता है साथियो जब हम फूड सिकूरिटी के बात करते हैं तो हम जानते हैं कि आज दुनिया दो तरह की चुनोतियों से जूज रही है एक तरफ ग्लोबल साउथ है जो अपने गरीबों की फूड सिकूरिटी को लेकर चिंतित है दूसरी तरफ ग्लोबल नौक का हिस्सा है जहां फूड हैबिट से जूड़ी बिमारियों एक बड़ी समस्या बनते जा रहे हैं यहां खराब पोर्षन एक बहुत पराब चलेंज है यानि एक तरफ फूड सिकूरिटी की समस्या तो दूसरी तरफ फूड हैबिट्स की परिशानी दोनों ही जगहों पर इस बात को लेकर चिन्ता जताई जा रही है कि पैदावर के लिए भारी मात्रा में केमिकल इस्तेमाल हो रहा है लेकिन स्री अन्न ऐसी हर समस्या का भी समाधान देते है ज़्यादातर मिलेट्स को उगाना आसान होता है इसमें खर्ज भी बहुत काम होता है और दूसरी फसों की दोल नाम है यह जल्दी त्यार भी हो जाता है इनमें पोशन तो ज़्यादा होता ही है साथी स्वाद में भी पिशिष्ट होते हैं ग्लोबल फूड सिकुरिटी के लिए संगर्स कर रहे विश्वबैं स्री अन्न बहुत बड़ी सोगात की तरह है इसी तरह स्री अन्नसेप फूड हैबिट्स की समस्या भी ठीक हो सकती है हाई फाइबर वाले इन फूड्स को शरीर और सहत के लिए बहुत पायदे मन माना गया है इनसे लाइफटाइल रिलेटेड बिमारियों को रोकने में बड़ी मदद मिलती है यानि पर्सनल हेल्ट से लेकर ग्लोबल हेल्ट तक हमारी कई समस्याओं के हल में स्री अन्नसे हम जुरूर रास्ता खोच सकते हैं साथियों मिलेट के खेत्र में काम करने के लिए हमारे सामने अभी अनंत संभावनाय मोजूद है आज भारत में नेशनल फूर बास्केट में स्री अन्नका योगदान केवल पाट-छे प्रतिशत है भारत के वैज्यानिकों को क्रिशिक शेत्र के जानकराव से मेरा आग्रह है कि हमें इससे बढ़ाने के लिए तेजी से काम करना होगा हमें हर साल के लिए एचिवेबल टार्गेट सेक्ट करने होगे देश ने फुर्ट प्रोसेसिंग सेक्टर को बुष्ट देने के लिए पी एलाइ स्कीम भी शुरू की है इसका जादा से जादा लाप मिलेट सेक्टर को मिले जादा से जादा कमपनियां मिलेट प्रोड़क्ट बनाने के लिए आ गया है इस दिशा को इस सपने को सिद्ध करना हमें सुनिसी तो पीम मोधी को आप देख रहे थे जो कि मिलेट वर्ष पर आज दिली के पूसा कृषिय विश्युद्याले परिस्सर में जो सौस से अधिक देशों किर्शी मंत्री हैं उनके साथ मोटे हैनाच के शोधार्तियों और जन आवड़ा हुआ इसमें वो संबोदित कर रहे थे